हेलो एवरीवन, स्वागत है यार आप सभी का अपने इस FADU ENGINEER चैनल के ऊपर। भाई साहब पूरी ताकत, जोश और जुनून के साथ वापस से लौट कर आए हैं आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन में आपकी पूरी पूरी मदद करने के लिए। तो चलिए आज के खतरनाक टॉपिक के साथ शुरुआत करना चाहता हूं, engineering graphics की पढ़ाई, है ना। Engineering graphics की पढ़ाई कौन से सीक्वेंस में होनी चाहिए, क्योंकि क्या है ना, मेरे पास पांच से छह मॉड्यूल होते हैं। आप कोई भी यूनिवर्सिटी लीजिए, engineering graphics हो या engineering drawing हो, सिलेबस 95% सिलेबस सेम होता है। इस सेम सिलेबस की शुरुआत जो है, पहला कौन सा करूं, दूसरा कौन सा करूं, एंड में क्या करना चाहिए सर जिससे मुझे ज्यादा से ज्यादा स्कोर हो पाएगा, ऐसे पांच टॉपिक आज मैं बताने जा रहा हूं। तो चलिए पूरी ताकत, जोश और जुनून के साथ मोहब्बत वाली लाइक हो जानी चाहिए प्यारी प्यारी। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्यारी प्यारी सब्सक्राइब हो जानी चाहिए और अपने कॉलेज के ग्रुप्स में जरूर अपने वीडियोस को शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे कॉन्सेप्चुअली आगे बढ़े और खतरनाक वाले मार्क्स लेकर आए। तो चलिए टॉपिक्स के साथ आगे बढ़ना चाहता हूं। सबसे पहला टॉपिक क्या-क्या है, PROJECTION OF LINE. ओ हो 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 भैया, आपकी यूनिवर्सिटी कोई भी होने दो, सात से आठ मार्क से दस मार्क, आठ से दस मार्क का एक क्वेश्चन इस पहले टॉपिक के ऊपर गारंटेड पूछा जाता है, that is projection of lines. सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस मतलब इस चैप्टर के अंदर, अब मॉड्यूल के अंदर आपको पढ़ने मिलती है, that is what is HP, what is VP, है ना। ये सारा सब कुछ आपको यहां से सीखने मिलता है। एक्चुअल आपकी रोलर स्केल होती है या फिर ड्राफ्टर होता है, उसको कैसे अरेंज किया जाता है, ये यहां से आप सीखते हो। तो अगर graphics की शुरुआत आपको करनी है तो सबसे पहले आपको पढ़ाई के माध्यम से, मतलब अभी तो ज्यादा टाइम बचा नहीं है, तो पढ़ाई के माध्यम से सबसे पहला टॉपिक करिए PROJECTION OF LINES. दूसरा टॉपिक की ओर जा रहा हूं मैं, प्रोजेक्शन ऑफ सॉलिड्स। जिस वक्त आप लाइन ढंग तरीके से सीख जाते हो, क्योंकि लाइंस में क्या होता है, उसकी एग्जैक्ट लेंथ और एंगल कितने डिग्री से ये इधर उधर ऊपर नीचे होने वाला है, ये आप लाइंस में सीखते हो। इसी लाइन का एक्चुअल एप्लीकेशन आपको देखने मिलता है प्रोजेक्शन ऑफ सॉलिड्स के अंदर। इसमें क्या-क्या देखने मिलेगा, प्रिज्म, पिरामिड, कोन या फिर मतलब सिलेंडर। तो ये चार different different figures, three dimensional figures आपको यहाँ पे पढ़ने पड़ेंगे। और इसमें ना बहुत मजा आता है, साइक्लॉइड की तरह ये ओपन कैसे होता है ये देखने मिलता है। तो काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये प्रोजेक्शन ऑफ सॉलिड, पर्सनली मुझे बहुत पसंद है ये, ठीक है। तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is orthographic. भैया एग्जाम में दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन ऑर्थोग्राफिक। अब एक क्वेश्चन नॉर्मल ऑर्थोग्राफिक पे आता है और एक क्वेश्चन मिसिंग व्यूज के ऊपर आपको पूछा जा सकता है। मेजर यूनिवर्सिटीज मिसिंग व्यू के ऊपर क्वेश्चन पूछती है, है ना। तो इसमें क्या-क्या लगता है, फॉर एग्जांपल आपको है ना लाइक एक पर्टिकुलर डायग्राम दी जाएगी, वो थ्री डायमेंशनल डायग्राम होगी और उसके साथ-साथ उसका साइड व्यू क्या है, उसका फ्रंट व्यू क्या है, उसका अपर व्यू क्या है, वो सारा सब कुछ आपको यहाँ पे ड्रॉ करना पड़ता है। अगर इसके क्वेश्चंस आपको चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में फटाफट से बताइए कि हाँ सर इसके भी लेक्चर्स अपने FADU CHANNEL के ऊपर लेकर आइए, मैं जरूर लेकर आऊंगा क्रैश कोर्स के माध्यम से एब्सोल्युटली फ्री में आपके लिए, तो जरूर कमेंट करना ना भूलिए। नेक्स्ट वन आइसोमेट्रिक। अब है ना ये जितना ज्यादा इंटरेस्टिंग रहता है आइसोमेट्रिक उतना ही ज्यादा है ना, उतना ही ज्यादा आपको धोखा देगा, बिकॉज आइसोमेट्रिक में आपको दो प्रकार की व्यूज दिए जाते हैं, एक साइड व्यू रहेगा या फिर एक फ्रंट व्यू रहेगा, उसको मर्ज करके आपको isometric three dimensional diagram form करनी होती है। इसमें है ना बहुत लोग धोखा खा बैठते हैं। धोखा इसलिए बोलता हूं, आपको आएगा जरूर आएगा, लेकिन टाइम ज्यादा जाएगा। ड्राइंग के ग्राफिक्स की एग्जाम में टाइम की उतनी ही ज्यादा अहमियत है जितनी ज्यादा आपने इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के दौरान जेई और सीईटी में दी थी। तो यार इतनी ही ज्यादा अहमियत आपको यहाँ पे देखनी है। तो मैं तो आपको सलाह दूंगा कि पहले तीन टॉपिक के ऊपर ज्यादा फोकस करिए। अगर आपको सिर्फ पासिंग करनी है ना जनाब, तो ये तीन में काम बन जाएगा आपका। आइसोमेट्रिक जिस वक्त आप कर लेते हो आपका स्कोरिंग होना शुरू होता है, क्योंकि आइसोमेट्रिक का क्वेश्चन मिनिमम दस मार्क के लिए पूछा जाता है। कितना बोला? मिनिमम दस मार्क के लिए पूछा जाता है जनाब। ओहो हो, तो बड़ा मजेदार सा क्वेश्चन रहेगा ये, जरूर करना है अपने को। And section of solid, particular एक मशीन दिया है, उसका पार्ट दिया हुआ है, उसको कट किया तो वो कैसा दिखेगा, that is what section of solid. तो ये आपको भी थोड़ा बहुत सिमिलर आपको ऑर्थोग्राफिक की तरह देखने मिलता है, मजा आएगा ये सब कुछ ड्रॉ करते वक्त। अब आप कहोगे सर इसको सबको करने के लिए कितना टाइम जाएगा, है ना, कितना टाइम जाएगा? मैं तो बोलूंगा एक दो या एक हफ्ते में इसको कंप्लीट करने की बिल्कुल कोशिश मत करिए। ग्राफिक्स और मैथमेटिक्स ये ऐसे दो सब्जेक्ट्स हैं ना जिसको प्रैक्टिस की आवश्यकता होती है। आप दिन में एक ही डायग्राम करिए, इनमें से कोई भी एक टॉपिक लेने का, फॉर एग्जाम्पल पहला ये लिया, एक दिन में दो हो सकते है ना, दो हो सकते, दो करने का काम खत्म करने का, दूसरे दिन और दो करने का, चार एग्जाम्पल काफी है मेरे लिए, काफी है, चार एग्जाम्पल काफी है। लेकिन ये जो लोग हैं ना, दिन में एक ही हो पाएगा।
दिन में एक ही हो पाएगा। तो चार दिन इसको देना, चार दिन इसको देना, इसको दो दिन देना। सेक्शन ऑफ सॉलिड कैसा, ये अगर आपको जम गया तो ये भी जम जाएगा, ठीक है। तो इसको दो दिन देना, इसको दो दो दिन देकर चार चार एग्जाम्पल सॉल्व करना। तो ओवरऑल चार चार आठ और दो दस और यहाँ पे चार, पंद्रह दिन में पूरा ग्राफिक्स आपका प्रैक्टिस करके हो जाएगा जनाब। अब रहा सवाल कि सर प्रैक्टिस रोलर स्केल से करें या ड्राफ्टर से करें। मेजरली यूनिवर्सिटी रोलर स्केल के माध्यम से इसको सॉल्व करते हैं। खुद का इंस्ट्रूमेंट खुद खरीद कर अपने साथ में रखिए। ग्राफिक्स के एग्जाम के वक्त मैं मेरे फ्रेंड से उधार ले लूंगा पांच मिनट के लिए, ऐसा नहीं चलता। बेसिकली सारी इंस्ट्रूमेंट आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए, अगर नहीं है तो अभी ले लीजिए क्योंकि एग्जाम को ज्यादा टाइम बचा नहीं है। फॉलो द सीक्वेंस, तोड़ फोड़ करके पढ़ाई को शुरू करिए। फिजिक्स के ऑलरेडी लेक्चर अपने इस चैनल के ऊपर अवेलेबल है, मैथमेटिक्स के लेक्चर अपने दूसरे चैनल पे। ग्राफिक्स और प्रोग्रामिंग अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट करना पड़ेगा भाई, बाबा जी को भी तो एनर्जी की जरूरत है। नीचे कमेंट करिए, जरूर उसके लेक्चर्स मैं आपके लिए लेकर आऊंगा। मिलते हैं ऐसे ही स्ट्रेटेजिक वाले वीडियोस में नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.